Hey guys welcome back to my YouTube channel. So guys आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि आपको Elementor के template free में कैसे आपको download करना है, कैसे आपको अपनी website में अपने पेजेस में गाइज आपको यहाँ पे ऐड करना है। तो गाइज जैसे आप यहाँ पे देख पा रही है जितने भी template है गाइज ये free template है। अब गाइज यहाँ पे आपको दिखा दे रहा है कि यहाँ पे फर्स्ट से लेकर थर्टीन तक गाइज ये free template है, इनको आप यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज जैसे मैं यहाँ पे इस वाले template पे क्लिक करूँगा एंड क्लिक करने के बाद मैं इस पर जैसे यहाँ पे क्लिक करूँगा, ठीक है, यहाँ पे प्रीव्यू पे जाऊँगा एंड प्रीव्यू पे जाने के बाद हम यहाँ पे पहले चेक करेंगे कि ये जो template है ये कैसा template है। तो सबसे पहले गाइस हमें यहाँ पे चेक करना होता है एंड उसके बाद हम अपनी website में गाइस यहाँ पे इन template को फ्री में ऐड कर सकते हैं, फ्री में गाइस आपको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे इतने सारे template गाइस आप यहाँ पे फ्री में ऐड कर सकते हैं। तो फाइनली इस वीडियो में मैं यही बताऊंगा कि कैसे करके गाइस आपको अपने wordpress website में Elementor template को download करना है। तो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने wordpress में आ जाना है। तो गाइस मैं यहाँ पे बैक करूँगा एंड यहाँ पे अपने डैशबोर्ड पे आऊँगा। आपको सबसे पहले गाइज अपने डैशबोर्ड पे आना है, यानी कि wordpress को लॉगिन कर देना है। एंड गाइज जैसे आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे कुछ plugin को इंस्टॉल करना होगा, activate करना होगा। तो गाइज जैसे आप यहाँ पे आपको पता है कि आप अगर आप अपनी website को डिज़ाइन कर रहे हैं और आपको अपने पेजेस को, अपने कोई जैसे यहाँ पे लैंडिंग पेज हो गया या कोई आपके सेल्स पेज हो गया, उनको गाइज आपको यहाँ पे डिज़ाइन करना होता है। तो डिज़ाइन करने के लिए गाइज हमें यहाँ पे अपने website में कुछ plugin को इंस्टॉल करना होता है। तो गाइज आपको यहाँ पे ऐड न्यू plugin करना होता है एंड गाइज आपको यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Elementor, ठीक है, मैंने यहाँ पे Elementor लिखा एंड Elementor लिखने के बाद गाइज हम अपने website को डिज़ाइन करने के लिए यहाँ पे Elementor का यूज़ कर रहे हैं। तो गाइज अगर आपने अभी तक Elementor plugin को इंस्टॉल नहीं किया हुआ तो गाइज आपको इंस्टॉल करना है, then activate कर देना है। उसके बाद गाइज आप यहाँ पे Elementor को यूज़ कर रहे हैं और उसके बाद गाइज हमें यहाँ पे Elementor के साथ साथ गाइज हमें यहाँ पे Envato एक plugin है, उस plugin को गाइज आपको भी activate करना होता है। Envato से गाइज आपको बहुत सारे template यहाँ पे फ्री डिज़ाइन करने के लिए मिल जाते हैं। तो गाइज जैसे आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे Envato एलिमेंट करके इस plugin को गाइज आपको यहाँ पे इंस्टॉल now then activate कर देना है। तो मेरा गाइज यहाँ पे ऑलरेडी activate है, तो आपको गाइज यहाँ पे Envato एलिमेंट भी activate करना है। अब गाइज जैसे आप यहाँ पे activate कर दोगे तो activate करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे ऑल plugin में जाके देखना है। तो यहाँ पे Envato एलिमेंट्स करके गाइज हमारा यहाँ पे plugin install हो चुका है, activate हो गया है। अब मैं जाऊँगा गाइज यहाँ पे पेजेस पे, क्योंकि मुझे अगर कोई भी पेज यहाँ पे डिज़ाइन करना है तो मैं पहले उस पेज पे जाऊँगा। उस पेज को गाइज आपको एडिट विद Elementor कर देना है, क्योंकि हमें डिज़ाइन करना है, ठीक है, Elementor में। तो एडिट विद Elementor करना है एंड जैसे आप यहाँ पे एडिट विद Elementor करोगे तो गाइज आपको यहाँ पे इस तरह का आ जाता है। अब गाइज यहाँ पे आपको लास्ट में दिखाई दे रहा है यहाँ पे Envato करके, तो यही plugin है वो जिससे हम फ्री में template को गाइज हम यहाँ पे अपनी website में अपने पेजेस में लगा सकते हैं। तो गाइज आपको इस पे Envato एलिमेंट पे क्लिक करना है एंड जैसे आप क्लिक करोगे तो गाइज आपको फ्री किट पे आना है एंड फ्री किट पे आने के बाद गाइज यहाँ पे इन template को आप फ्री में download कर सकते हैं, फ्री में अपनी website में गाइज आप यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे सेकंड पेज पे आऊँगा मैं एंड सेकंड पेज पे भी गाइज आपको यहाँ पे ये सारे template आपको दिखाई देते हैं। तो गाइज जैसे मुझे यहाँ पे इस वाले template को मुझे यहाँ पे चाहिए तो गाइज आपको यहाँ पे इंस्टॉल किट करना है एंड जैसे गाइज यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा आपको व्यू किट करना है और आप यहाँ पे इंस्टॉल किट पे आ जाते हैं। तो अब व्यू किट में गाइज आपको यहाँ पे इस template के अंदर भी आपको बहुत सारे template मिल जाते हैं। तो गाइज जैसे मुझे यहाँ पे ये वाला पसंद आ रहा है तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आप गाइज यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं। आपको इस पर क्लिक करना है और जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे इस तरह का template दिखाई देता है। तो गाइज अगर मुझे यहाँ पे ये पसंद आ रहा है तो मुझे गाइज यहाँ पे इंसर्ट template कर देना है और जैसे गाइज यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हो जाएगा उसके बाद ये सीधा गाइज हमारा पेज में यहाँ पे रिडायरेक्ट हो जाएगा, यानी कि हमारे पेज में आ जाएगा। तो गाइज अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है। अब हमारा वो template गाइज हमारे यहाँ पे पेज में आ गया है जिस पेज में गाइज हमें यहाँ पे लगाना होता है। तो गाइज अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कलर चेंज करना है, कंटेंट को चेंज करना है, इमेजेस को चेंज करना है, जो भी चीज़ गाइज आपको चेंज करना है उस पर गाइज आपको क्लिक कर देना है। अगर फॉर सपोज that हमें यहाँ पे इस इमेज को चेंज करना है तो इस पर क्लिक करूंगा गाइज, यहाँ पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ से आप कोई भी इमेज चूज़ करके लगा सकते हैं। फॉर एग्जांपल गाइज मुझे ये वाला लगाना है तो मैं यहाँ पे इंसर्ट मीडिया करूँगा तो वो इमेज मेरे यहाँ पे आ गया है। यहाँ से गाइज आप साइज़ भी चूज़ कर सकते हैं, ठीक है, जो भी साइज़ आपको लगाना है वो गाइज आप यहाँ से लगा सकते हैं। तो ये सारे चीज़ें गाइज आपको यहाँ पे करना है, अच्छे से अपनी website को आपको डिज़ाइन करना है। ये free template है गाइज, फ्री में आप इन template को download करके अपने website में अपने पेजेस में गाइज यहाँ पर लगा सकते हैं। यहाँ पे जाना है एंड फ्री किट में जाना है और फ्री किट में गाइज आपको ये सारे template guys download करने के बाद आप यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज ये सारी चीज़ें आपको करनी है, अपनी website को गाइज एक अच्छे से डिज़ाइन करना है और ये सारी चीज़ें चेंज करके अपनी website में एडिट करके एंड डिज़ाइन करके गाइज आपको यहाँ पे अपडेट कर देना है। अब गाइज जैसा भी यहाँ पे अपडेट करेंगे तो अपडेट करने के बाद गाइज यहाँ पे प्रीव्यू में भी आप चेक कर सकते हैं। जैसे इस पर मैं क्लिक करूँगा एंड क्लिक करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप ओपन हो जाता है एंड यहाँ पे हम चेक कर सकते हैं कि हमने अपनी website में अपने पेज कैसे करके डिज़ाइन किया हुआ है। तो गाइज जैसा आप देख पा रहे हैं कि इस तरह का हमारी website यहाँ पे दिखाई देता है। तो आपको कंटेंट, इमेजेस एंड यहाँ पे कलर वाइज आपको पेज को एक अच्छे से डिज़ाइन कर देना है। तो सो गाइज I hope कि आप लोगों के समझ में अच्छे से आ गया होगा कि हमें यहाँ पे कौन सा plugin यूज़ करना है जिससे कि गाइज हम यहाँ पे Elementor में हम template को फ्री में download करके गाइज यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, अपनी website को गाइज यहाँ पे डिज़ाइन कर सकते हैं। सो गाइज अगर आपको यहाँ पे वीडियो पसंद आती है तो आपको वीडियो को लाइक कर देना है एंड साथ ही साथ गाइज आपको यहाँ पे हमारे यूट्यूब चैनल को भी Subscribe कर देना है। सो गाइज फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइज आपको अपना ध्यान रखना है। जय हिंद, वंदे मातरम।